दौलत ये तो भीख मांगने पर भी मिल जाती है, लेकिन इज्जत कमानी पड़ती है। अगर रिश्ता निभाना है तो कुछ बातों को नजरअंदाज भी करना सीखो। हर बहस में जीतने की कोशिश करना अक्सर रिश्ते हार जाता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित kamal shrimali. आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और 9 फरवरी के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। तारीख 9 फरवरी 2023 है और दिन गुरुवार का है। आज के विशेष उपाय में आपसे बात करने वाला हूं जन्म कुंडली में प्रेम विवाह की संभावनाएं कैसे उत्पन्न होती हैं, कैसे मालूम चलेगा कि लव मैरिज है या अरेंज मैरिज, ये इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। पंचांग की बात करते हैं तो संवत दो हजार उन्यासी का फाल्गुन कृष्ण पक्ष चल रहा है। चतुर्थी तिथि है, उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा रात के दस बज के छब्बीस मिनट तक, जिसके बाद में हस्त नक्षत्र आरंभ होगा। कन्या राशि का चंद्रमा रहेगा डेढ़ बजे से लेके तीन बजे तक दोपहर के राहुकाल का समय है। वहीं पर शुभ चौघड़िया मुहूर्त आज के दिन सुबह के समय मिलेगा सात बज के बाईस मिनट से आठ बज के बावन मिनट तक। पश्चिम दिशा में यात्राएं लकी साबित होंगी। वहीं पर रिस्की साबित होने वाली दिशाएं रहेंगी दक्षिण दिशा और आग्नेय दिशा। आग्नेय को इंग्लिश में कहते हैं साउथ ईस्ट। अगर आप दक्षिण में और साउथ ईस्ट में ट्रैवल करने वाले हैं तो ये रिस्की साबित हो सकता है क्योंकि दिशाशूल दोष लग रहा है। इसका परिहार करने के लिए दही खा करके अगर अपनी यात्रा आरंभ करें ज्यादा बेहतर सिद्ध होगा। अब बात करते हैं सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। आश्रय योग, संख्यापाश योग, गज केसरी योग, पर्वत योग, वैशी योग, इन सभी राजयोगों का आपको साथ मिल रहा है। पर योगों का साथ मिलने से क्या समझ में आएगा जब तक इन योगों की जानकारी ना हो? कैसे बनता है, क्या फायदा मिलता है, दोनों चीजें ना मालूम हो तो कैसे आगे बढ़ें। जैसे बात जब की जाती है आर्किटेक्चर की, तब काफी ऐसी टर्म्स होती हैं, बीम है, कॉलम है, सुनने में बड़े अच्छे लगते हैं, पर इसका एक्चुअल में मीनिंग क्या है, बेसिक नेसेसिटी क्या है, यह समझने के लिए किताब पढ़नी पड़ती है। जब डॉक्टर बताता है कि कफ एंड कोल्ड है, इसके लिए आप ये दवाई ले लीजिए, आपको ब्रांड नेम लिख करके देता है। अगर आपको दवाई का फॉर्मूला लिख करके दे तो किताब पढ़नी जरूरी है। उसी तरीके से जब ज्योतिषी बोलता है ये योग बन रहा है, तो उस समय जन्म कुंडली पढ़ने की जरूरत है। यह जरूर है कि जन्म कुंडली पढ़ने से इंसान ज्योतिषी नहीं बनता, डॉक्टर की किताब पढ़ने से इंसान डॉक्टर नहीं बनता, पर जागरूक जरूर बनता है। यहां पर कोशिश यही है कि आप सब जागरूक बने। ज्योतिष के नाम पर जो चीजें की जा रही है, जो लोग कर रहे हैं, तो वो ना ही सिर्फ आपको भ्रमित कर रहे हैं, बल्कि इस विज्ञान को, ज्योतिष विज्ञान है, विज्ञान को और इसके रिप्रेजेंटेटिव्स यानी कि ज्योतिषियों को खराब साबित करते हैं, उनको खराब लाइट में लाते हैं। कोशिश करते हैं कि अपने आप को ज्योतिषी बोल करके लोगों के साथ में ढोंग करके आगे बढ़ जाएं और उसके बाद में कुछ ही समय बाद गायब भी हो जाते हैं। पर लोगों की धारणाएं बन चुकी होती हैं कि ज्योतिषी खराब होता है। ये कुछ लोगों के कारण ऐसा होता है और इसी कारण आपको यहां पे जागरूक बनाने की कोशिश की जाती है ताकि अगली बार जब ऐसा हो तो आप उस इंसान को वहीं पे रोक सकें, दूसरों के साथ में गलत होने से रोक सकें। ये कोशिश है और इस कोशिश का सफल होना आप पर निर्भर करता है। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा है, पर विपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 19 डॉट्स हैं। सिचुएशन पॉजिटिव होते हुए भी बहुत कम यहां पे आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि अष्टक वर्ग में भी बहुत कम सपोर्ट है और विपत तारा का साथ ये कहीं ना कहीं पे पॉजिटिवनेस में कमी लाता है। इसके कारण ये कहूंगा कि आज 50% डे आपके साथ में रहने वाला है। यहां पर जो इंटरव्यू देने वाले हैं या फिर यंगस्टर्स जो भी कंपटीशन में इन्वॉल्व होने वाले हैं, यहां पे यही कहूंगा कि आपकी एबिलिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी इंस्टेड लक के। घर परिवार के अंदर सिचुएशंस फिर भी आपके लिए पॉजिटिव बनी हुई है, लोगों का सपोर्ट भी मिलेगा, प्रेम भी मिलेगा, पर आज गलती करने पर जो एक्सपेक्टेड है उससे कहीं ज्यादा आपको डांट भी मिल सकती है। खास तौर पर पिताजी का विरोध देखने को मिलेगा। वहीं कमाई के तौर पे भी अगर बात करें तो चीजें मन मुताबिक होने में थोड़ा समय आपको यहां पे देखने को मिलेगा, थोड़ा समय ज्यादा लगेगा। ऐसे में फ्रंट में रहने की बजाय अपने स्टाफ को आगे रखें तो दिन को काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल फिर भी बनाया जा सकता है। कोई मीटिंग अटेंड करना है उसके लिए भी यही कहूंगा कि अपने सबॉर्डिनेट को या फिर किसी और को भेजना ज्यादा सूटेबल रहेगा स्वयं जाने के कारण। यहां पे शुभ रंग आपके लिए रहेगा ब्राइट येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 5। अब बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए फिफ्थ हाउस का चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। सिचुएशन 67% सपोर्ट की है। यहां पर विद्यार्थियों को खास तौर पे अपने घर वालों से, अपने टीचर से, अपने मेंटर से आज के दिन सपोर्ट पूरा तरीके से नहीं मिलने वाला।
कहीं ना कहीं पे आप में कमियां निकालना, आपका टेस्ट लेकर के आपको बार बार चीजों के लिए ब्लेम करना, इससे आप परेशान होते रहेंगे। कामकाज में भी अगर बात करें तो जो व्यापारी वर्ग का आदमी है, नौकरी करने वाला है, तो कमाने से ज्यादा खर्च आज के दिन करता हुआ नजर आएगा। अपने कामों के अंदर रोक रुकावट के कारण मन बार बार विचलित होता हुआ नजर आएगा। मन अशांत भी रहेगा, तो वहीं घर परिवार का भी सपोर्ट ना मिलने के कारण या फिर उन पे उंगली उठाने के कारण चीजें जो हो सकती थी बेहतर, उस पे भी खुद ही रोक लगा देगा। यहां पर यही कहूंगा कि इसका इस्तेमाल अगर सही तरीके से किया जाए, ज्यादा प्रैक्टिकल सोच के साथ में आज के दिन चीजों को हैंडल किया जाए, चाहे वो प्यार ही क्यों ना है, घर के रिलेशन ही क्यों ना है, प्रैक्टिकल सोच के साथ में आगे बढ़ेंगे तो जीत में रहेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए राशि भाव से फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी थ्री डॉट्स हैं। सिचुएशन आपके लिए यहां पर थर्टी थ्री परसेंट सपोर्ट की बन रही है। इसके कारण ये कहूंगा कि आज के दिन स्ट्रगल ज्यादा देखने को मिलेगा, उत्तेजित ज्यादा किए जाएंगे, बार बार रह रह करके घर वाले ही परेशान करेंगे, फिर वो चाहे आपके लाइफ पार्टनर ही क्यों ना है, फोन पे रह रह करके आपसे बार बार झगड़ा करेंगे, चीजों को बार बार उठाएंगे और जहां पे आसानी से काम हो सकता था, दिन निकल सकता था, कमाई पर आपका जोर रख सकता था, उसकी जगह घर की परेशानियों को सुलझाने में आप ज्यादा समय व्यतीत करते नजर आएंगे। वहीं पे यह भी कहूंगा कि सामने जो अपॉर्चुनिटी थी जिसे इस्तेमाल करके आगे बढ़ा जा सकता था, अच्छी कमाई की जा सकती थी, उसको भी आप गवा बैठेंगे। ऐसे में रेड कलर का इस्तेमाल करके काफी अपने आप को सिक्योर करना या फिर एनर्जी प्रदान करने का आप काम करें, ज्यादा बेहतर रहेगा। शुभ अंक भी रहेगा आपके लिए नंबर वन। अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। सिचुएशन यहां पर आपके लिए 100% पॉजिटिव बन रही है। थोड़ा अगर बस पेशेंस रखा जाए, मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा, पर सबसे पहले यही कहूंगा पेशेंस बनाए रखें। हर चीज आज के दिन होगी जरूर, जो जो मैं आपको बताऊंगा शत प्रतिशत होगी, पर एक ही शर्त है कि पेशेंस रखना है। चाहे कमाई की बात करें तो अच्छी कमाई भी होगी, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी, तो वहीं पर सुख, सम्मान और प्रतिष्ठा भी आपको मिलेगी, नेम ऑफ फेम भी प्राप्त होगा। अगर यूट्यूबर हैं, यंगस्टर हैं, सोशल इन्फ्लुएंसर हैं, तो यहां पर आपके मन मुताबिक आपको रिस्पॉन्स मिल सकता है। कोई भी आपका कंटेंट वायरल होने की गति पकड़ सकता है। तो यहीं पर हेल्थ वाइज कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। और खास तौर पे जो भी शादीशुदा जोड़े हैं, जिनके बच्चे हैं, आज के दिन अपने घर वालों से और अपनी संतान से बहुत लगाव देखने को मिलेगा। नौकरी करने वाला इंसान काम कम होने के कारण रिलैक्स ज्यादा करेगा, पर फिर भी आउटपुट अपना अच्छा देगा।
ऐसी सब चीजें होंगी, बस थोड़ा पेशेंस रखने की जरूरत रहेगी। शुभ रंग रहेगा आपके लिए मरून कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस में चंद्रमा है, वहीं पर जन्म तारा का भी साथ है। अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स हैं जो ओवरऑल सिचुएशन को थर्टी थ्री परसेंट सपोर्ट का बनाते हैं। डिससेटिस्फैक्शन आज के दिन आपको ज्यादा होगा, हर चीज के अंदर मन मुताबिक नहीं हो रही, या फिर जो कहा था सेम वैसे नहीं हुआ, या जो सोचा था सेम वैसे नहीं होने के कारण डिससेटिस्फैक्शन अपने आप के लिए आप पैदा करते नजर आएंगे। आंखों में धुंधलापन होने के कारण या फिर नंबर चेंज होने के कारण आपको आज डॉक्टर के भी पास में गोते लगाने पड़ सकते हैं। यहां पे एक ही चीज कहूंगा, कमाई होगी जरूर पर स्पीड स्लो रहेगी। ऐसे में लालच प्रवृत्ति अगर हावी हो गई तो जहां कमाने की बात हो रही है वहीं पर नुकसान उठाना पड़ सकता है। अपने लालच का फल उसी समय मिल सकता है, तो इससे आपको बच करके रहना चाहिए। यंगस्टर्स जो हैं, स्टूडेंट्स हैं, अपने मेंटर्स के साथ में, अपने टीचर्स के साथ में जहां बहुत अच्छी ट्यूनिंग थी, हेल्प मिल रही थी, आज उसी के अंदर कहीं ना कहीं पे गिरावट देखने को मिल सकती है। टीचर के और मेंटर के बिजी होने के कारण जो आप हेल्प मांग रहे हैं शायद आज वो आपको ना मिले। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं कन्या राशि की। आपके लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है पर वध तारा का साथ है। अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन 80% फिर भी आपके लिए आज पॉजिटिव है। अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी, तो वहीं पे सेल्फ कॉन्फिडेंस भी पूरा है। अच्छी रिस्क लेने की कैपेबिलिटी है, तो वहीं पर अट्रैक्टिव बहुत ज्यादा है। चाहे बात करने का तरीका हो, ड्रेसअप हो, स्मेल करने की बात हो, तो आज बड़े ही ज्यादा आप अट्रैक्टिव बने हुए हैं। लोग आपकी तरफ आ रहे हैं और आप अपनी सोच के साथ में आगे बढ़ रहे हैं। यही चीज आज आपके लिए बहुत ही अच्छी साबित होने वाली है कि कमाई भी बहुत अच्छी होगी और लोगों का साथ भी संपूर्ण तरीके से आपको देखने को मिलेगा। वाहन की सुख भी आज के दिन आपको प्राप्त होगा। तो वहीं पे सांसारिक सुख सुविधाओं की बात करें कि अच्छी गाड़ी भी चला ली है, घर परिवार का साथ भी है, लोगों से भी प्रशंसा हो रही है, तो ओवरऑल आपके दिन को एलिवेट करने का काम करेंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ भी है, तो अष्टक वर्ग में थर्टी फाइव डॉट्स हैं। सिचुएशन यहां पर सेवेंटी परसेंट सपोर्ट में है। यहां पर सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा मन का कारक है, इसके कारण ये कहेंगे कि डर बना रहेगा, आलस भरा रहेगा और मन में किसी बात को लेके संताप होगा, रिग्रेट होगा। पर फाइनेंशियली जब बात करें तो अच्छी कमाई करते हुए नजर आएंगे। बिजनेस आराम से अपने ट्रैक पे चल रहा होगा, सपोर्ट स्टाफ का पूरा मिलेगा। चाहे हम फैमिली लाइफ की बात करें तो जो गृहिणियां हैं उनके लिए भी यही कहूंगा कि मन जो है वो विचलित है, पर सास ससुर का, अपने घर में बाकी मेंबर्स का पूरा सपोर्ट आपको मिलने वाला है।
वो समझ सकते हैं आपकी बातों को, आपके चेहरे को, आपके हाव भाव को, और उसके कारण आपको कुछ भी नहीं कहेंगे। उल्टा आपकी साथ में आकर के खड़े होंगे। आपकी कोई प्रॉब्लम है तो उसको समझ करके आपको हेल्प करने की कोशिश करेंगे। दिन काफी ज्यादा सपोर्ट में है, इस चीज के लिए भगवान का शुक्र मनाएं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए बैंगनी कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए इलेवेंथ हाउस का चंद्रमा है, विपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर अस्सी परसेंट आपके लिए पॉजिटिव है। अच्छी कमाई जहां होगी वहीं पर अच्छी कम्युनिकेशन के कारण, चाहे व्हाट्सएप की बात करें, ईमेल्स की बात करें, बात, फोन कॉल्स, ये सभी जो भी जरिए हैं कम्युनिकेशन के, अगर आप इन्फ्लुएंसर हैं या फिर कंटेंट क्रिएटर हैं तो अपने कंटेंट के माध्यम से जो आप कम्युनिकेट करते हैं लोगों से, उसमें आपको आज बहुत फायदा देखने को मिलेगा। जो भी बिजनेसमैन शाम के समय में निकलेगा कलेक्शन के लिए, वो भी शानदार कलेक्शन करके वापस लौटेगा। और यहीं पर यंगस्टर्स के लिए मांगलिक कार्य की शुरुआत, यानी कि शादी विवाह संबंध, ये यहां पर तय होता हुआ आज के दिन नजर आ सकता है। बात इतनी सी है, सही समय पर सही जगह पर अगर कॉल लग जाए तो मान लीजिए कि आज के दिन घर में खुशखबरी जरूर आने वाली है। यहां पर शुभ रंग रहेगा आपके लिए ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपके लिए यहां पर सेवेंटी परसेंट पॉजिटिव है और यही पॉजिटिविटी आपको लगातार देखने को मिलने वाली है तेरह तारीख को रात को आठ बजे तक, जब तक वृश्चिक राशि का चंद्रमा नहीं आता। वृश्चिक राशि का चंद्रमा आना मतलब ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा हो जाएगा और वहां से आपके लिए परेशानी शुरू होने वाली है। तो यहां पर यही कहूंगा कि आज के दिन नेम और फेम कमाना हो, अच्छी कमाई हो, लोगों के साथ में अच्छे रिलेशंस हो, अपना पीआर सर्कल मजबूत करना हो, तो ये सभी चीजें आपके फेवर में प्ले करने वाली हैं। यहीं पर नौकरी में बदलाव जो है वो आपके फेवर में प्ले करेंगे और प्रॉपर्टीज के कोई भी टैक्सेस हैं या फिर कोई भी नोटिस आ रखा है तो आज वो भी आपके फेवर में हो जाएगा। तो इससे काफी चीजें आपके मन मुताबिक आपके लिए होने वाली हैं। तो इसके लिए कोशिश कीजिएगा कि ग्रीन कलर का इस्तेमाल करें, ज्यादा बेहतर रहेगा। शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर फाइव। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के लिए नाइन्थ हाउस का चंद्रमा है, साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए सेवेंटी फाइव परसेंट सपोर्ट की है और यही सपोर्ट चेंज होने वाला है इलेवेंथ को, यानी कि ग्यारह तारीख को एक बज के दो मिनट पर जब तुला राशि का चंद्रमा आएगा। तो यहां तक सपोर्ट जो है उसके साथ में मन में अशांति होना, छोटी मोटी समस्याओं से रोग ग्रसित रह जाना, चाहे बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है, जुकाम हो गया है, वायरल फीवर हो गया है, मांसपेशियों में दर्द है, इस कारण आप शिकायत करते रहेंगे, ये आपके लिए परेशानी ज़रूर रहेगा। वहीं घर परिवार के साथ में बात सही तरीके से ना होना, घर परिवार वालों का बार-बार आपको किसी बात पर टोकना, ये परेशानी क्रिएट करने वाला है। यहीं पर धर्म के प्रति आपकी आस्था यहां जागृत होती नजर आने वाली है। अपने आप को बेहतर बनाने के लिए या फिर अपनी समस्याओं के लिए यहां धार्मिक चीजों का सहारा लेना आपके लिए बहुत ज्यादा पॉजिटिव सिद्ध जरूर होगा। यह भी कहूंगा कि मान सम्मान को लेकर के स्वयं के और दूसरों के बहुत ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। ना ही खुद किसी का कुछ सुने ताकि सेल्फ रिस्पेक्ट हर्ट हो, और ना ही सामने वाले को कुछ कहें जिससे कि उसकी रिस्पेक्ट खराब हो। डिसरिस्पेक्ट किसी की भी ना करें। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए एट्थ हाउस का चंद्रमा है, वहीं पर साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। सिचुएशन यहां पर आपके लिए 67% सपोर्ट की है, पर यह सिचुएशन पॉजिटिव आपके लिए थर्टींथ को होने वाली है, यानी कि 13 तारीख को होगी जब वृश्चिक राशि का चंद्रमा होगा। तब तक के लिए यही कहूंगा कि घर के अंदर और ससुराल वालों से तनावपूर्ण संबंध बने रहेंगे। कहीं ना कहीं पर हेल्थ वाइज आप ज्यादा शिकायतें करते नजर आएंगे और कमाई के तौर पर भी अगर देखें तो मन मुताबिक कमाई ना होने के कारण आप चिंतित हो सकते हैं। इनकम आ गई, सैलरी आ चुकी है, बोनस आ गया, इंसेंटिव आ गया है, सारी ईएमआईज पे हो गई हैं, पर अब इस बात को लेकर के चिंता है कि घर परिवार की जो सुख सुविधाएं हैं वो कैसे पूरी करूं। इन चीजों को लेकर के आज परेशान आप ज्यादा रहेंगे और इसी का असर आपके हेल्थ पर भी देखने को मिलने वाला है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा ब्लू कलर, इस्तेमाल कीजिएगा, अपने मूड को एलिवेट भी करेंगे और वहीं पर जो ये सोच है, इस सोच से आगे बढ़ करके सॉल्यूशन की तरफ आगे बढ़ेंगे। शुभ अंक रहेगा आपके लिए नंबर नाइन। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो मीन राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन यहां पर आपके लिए 73% पॉजिटिव बन रही है। सेवेंथ हाउस का चंद्रमा जहां आपके दाम्पत्य जीवन को दर्शाता है, वहीं आपके पार्टनरशिप बिजनेस को, आपके पार्टनर के साथ में रिलेशन को भी दर्शाता है। तो ये कहूंगा कि पार्टनरशिप बिजनेस वाले आज बहुत अच्छे से डिसाइड करके, चीजों पर प्लानिंग करके आगे बढ़ने के लिए तैयार रहेंगे। वहीं पर दाम्पत्य जीवन में भी संतुष्टि की बात करें, बेटर बॉन्डिंग की बात करें, तो ये आपके लिए देखने को मिलेगा। सुख सुविधाएं भी मिलेगी, तो वहीं पे लाइफ पार्टनर एक दूसरे के लिए कुछ बेहतर करना, कुछ एक्साइटिंग करने की तरफ आगे बढ़ेंगे। यहां पर सरकारी कामों की भी अगर बात करें, सरकारी कॉन्ट्रैक्टर आप हैं या तो फिर सरकार के साथ में कोई काम कर रहे हैं जिसका पेमेंट अब बकाया है, तो वो भी रिलीज होने से काफी ज्यादा आप यहां पर रिलैक्स होंगे। ये भी कहूंगा कि विद्यार्थी जो हैं, खास तौर पर जो कोई एजुकेशन ले रहे हैं फॉरेन लैंग्वेज को लेकर के, या तो फिर जो भी ह्यूमन बॉडी को लेकर के इस पढ़ाई हो रही है, तो उसके लिए आज का दिन बहुत सर्वश्रेष्ठ माना जाएगा। बहुत ज्यादा अच्छे से आप आगे भी बढ़ेंगे और काफी ज्यादा नॉलेज भी गेन करते नजर आएंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण चीज की। चाहे युवक है, युवती है, यंगस्टर्स हैं, प्रेमी जोड़े हैं, जब बात होती है मैरिज की, शादी की, तब अक्सर लोगों का एक सवाल होता है कि क्या ये लव मैरिज करेगा या अरेंज मैरिज करेगा। आज के समय में काफी जब माता-पिता भी आते हैं तो एक सवाल सबसे पहले अपने बच्चे के लिए पूछते हैं, क्या लव मैरिज होगी या अरेंज मैरिज होगी? ये सवाल बहुत ज्यादा जरूरी है और इसका उत्तर देना उतना ही आसान है, क्योंकि आपकी जन्म कुंडली ये सीधे तौर पर दर्शाती है क्या आपकी शादी प्रेम विवाह होगा या अरेंज मैरिज। तो ज्योतिष के तहत यह ज्ञात होता है कि किसी इंसान का शादी, विवाह, प्रेम विवाह होगा या पारंपरिक अरेंज मैरिज। ग्रहों की युति इस बात का सीधा सीधा तौर पर इंडिकेशन देती है। आपके विवाह योग्य आयु में कौन से ग्रह स्थिति चल रही है वो ये भी संकेत देते हैं कि आपका प्रेम विवाह होगा या अरेंज मैरिज, लव मैरिज होने वाली है या लव अरेंज्ड मैरिज। जब भी हम किसी से प्यार करते हैं तो हमारे मन में ये इच्छा होती है कि वो हमारा जीवन साथी बने, हम बुढ़ापे तक साथ में रहें, अपना समय, अपने इमोशंस उनके साथ में शेयर करते हैं। इस वजह से कई बार उनकी बातों को उनके घर वाले मान भी लेते हैं, लेकिन कई बार उन्हें काफी विरोध का भी सामना करना पड़ता है, जिससे कभी अपना आत्मविश्वास खो देते हैं या फिर अपने साथी को अपने जीवन साथी नहीं बना पाते। हालांकि ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो अपना प्यार पाने के लिए अथक प्रयास करते हैं, तमाम विरोध के बाद में भी अपना प्यार पाने में सफल सिद्ध होते हैं। अगर ज्योतिषीय दृष्टि से बात की जाए तो कुंडली में ग्रहों की कुछ विशेष स्थितियां हैं जो स्पष्ट रूप से प्रेम विवाह की ओर इशारा करती हैं। कुंडली के सप्तम भाव को लंबे समय तक चलने वाली पार्टनरशिप और विवाह का भाव भी माना जाता है। कुंडली के पंचम भाव और सप्तम भाव में परस्पर संबंध हो तो इंसान के लिए प्रेम विवाह करना आसान बन जाता है। वहीं कुंडली में विशेष रूप से फिफ्थ हाउस यानी कि पंचम भाव, एकादश या सप्तम में राहु और शुक्र एक साथ उपस्थित हो तो प्रेम विवाह का स्पष्ट संकेत देते हैं। कुछ मान्यताएं ऐसी भी है कि लग्न या तो फिर सप्तम में मंगल और शुक्र की स्थिति भी प्रेम विवाह की ओर इशारा कर देती है। अब बात होती है शुक्र की और चंद्रमा की, तो इनका एक साथ होना या एक दूसरे पर दृष्टि होना, ये गोचर करना भी प्रेम विवाह का कारण बनता है।
अब बात होती है कि प्रेम विवाह हो तो सकता है, उसके इशारे कैसे मिलते हैं, कैसे इंडिकेशंस है, क्या उस चीज की गारंटी होती है। पर अब बात होती है कि असफल होने का कारण क्या होता है। बात शादी तक पहुंच चुकी है पर दोनों में से कोई एक इंसान मना कर देता है। इतना समय दिया हुआ किसी को, वो अचानक से पलट जाता है, तो क्या होता है, इसका रीजन क्या है? तो ज्योतिष शास्त्र ये बताता है कि कुछ विशेष परिस्थितियां ऐसी होती है जो व्यक्ति की कुंडली में अगर हो तो प्रेम जीवन में भी धोखा और रिश्ते के टूटने का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी ग्रहों की स्थिति के कारण प्रेम जीवन में समस्याएं उत्पन्न होती हैं और इंसान परेशानी में इधर-उधर भटकना शुरू कर देता है। कई बार सामने वाला धोखा दे देता है, लेकिन ग्रह बताते हैं कि आपका प्यार सफल होगा या नहीं होगा, आपका दिल टूटेगा या नहीं टूटेगा। शुक्र और मंगल की स्थिति जीवन में प्रेम और आकर्षण बढ़ाने वाला माना जाता है, लेकिन उस पर शनि का प्रभाव अगर पड़ता है या तो फिर केतु ग्रह की स्थिति बनती है तो प्रेम जीवन में समस्याएं देखने को मिलती हैं, जिसके कारण आप कहें कि साथी के बीच झगड़े होना, रिश्ता टूट जाना, बार-बार ब्रेक पे चले जाना या फिर बीच-बीच में बातें बंद कर देना, ये परिस्थितियां उत्पन्न होती हैं। इसके अलावा भी अगर देखें तो कुंडली में शुक्र और चंद्रमा ये दोनों की स्थिति भी प्रेम योग बनाती हैं, लेकिन शनिदेव शुक्र और चंद्रमा के साथ ही अगर स्थित हो या तो फिर उनकी दृष्टि हो तो ये प्रेम योग को दूषित कर देता है, क्योंकि चंद्रमा का शनि से मिलन होता है और विष योग बनता है। शुक्र के साथ शनि की स्थिति साथी से अलगाव का संकेत देती है। ऐसी स्थिति होने पर इंसान को अपने प्रिय साथी से मनमुटाव का सामना करना पड़ता है और छोटी-छोटी बातें धीरे-धीरे बड़ी हो जाती हैं। इसके कारण जातक अपने साथी को खो भी देता है और अपने जीवन से प्यार खो देता है। आप एक बार के लिए अपनी कुंडली देखें। जब हजारों लोगों से यह सवाल पूछते हैं तो कई बार स्वयं के मन में भी तो यह सवाल उठता ही होगा कि मेरा विवाह होगा तो कैसे होगा, अरेंज मैरिज होगी, लव मैरिज होगी या लव कम अरेंज मैरिज होगी। चीजें बहुत हैं, पर प्रिंसिपल्स एस्ट्रोलॉजी के आपको इस चीज को इंडिकेट करते हैं, आपको डायरेक्ट करते हैं कि क्या चीज होने वाली है। जैसे बिजनेस के लिए बिजनेस एनालिस्ट आप रखते हैं, वो वही चीजें बताता है जो आज के समय में चल रही हैं और आगे हो सकती हैं। वो फ्यूचर प्रेडिक्ट आपके बिजनेस का करता है आपके फाइनेंशियल्स को देख के। एक ज्योतिषी आपकी कुंडली को देख करके आपका फ्यूचर डिसाइड करता है, डिसाइड नहीं, माफ कीजिएगा, आपको बताता है, इंडिकेट करता है क्या होने वाला है। कुछ यार्ड स्टिक्स होती हैं, कुछ इंडिकेशंस होते हैं जिनको समझता है वो। ये एक्सपीरियंस के साथ में आता है, ये समझ के साथ में आता है, खुद की जिंदगी में जो चीजें होती है उसको एनालाइज करके आता है।
तभी मेरे पिताजी यानी कि kamal shrimali जी को आप सब गुरुदेव कहते हैं। 40 साल का जब एक्सपीरियंस होता है, खास तौर पर 40 साल का एक्सपीरियंस इस फील्ड में होता है, 4 डेकेड्स का एक्सपीरियंस जिसके अंदर अनेकों लाखों कुंडलियां उन्होंने देखी हैं, तब हर इंसान की समस्या समझते हैं, सुनते हैं, फिर कुंडली को देख करके बताते हैं। और सिर्फ कुंडली ही नहीं बल्कि पर्सनल एक्सपीरियंसेस से, लोगों से बातें करके, जिनके लिए सब कुछ वापस बेहतर हो गया है उनसे समझ करके आपको गाइड करते हैं। तभी कहते हैं कि वो स्पिरिचुअल गाइड भी हैं, वो मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, वो एस्ट्रोलॉजर भी हैं, तो वहीं लाइफस्टाइल कोच भी हैं। ये आप सभी का प्यार ही है, ये आप सभी ने ही उनको कहा है और उसके लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। आपका जो प्रेम है मेरे पिताजी के लिए, और आशा यही करता हूं कि मेरे लिए भी हो, उसके लिए हमेशा हमेशा आपको बहुत बहुत सारा धन्यवाद। आशा करता हूं आज का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। तो हमेशा की तरह आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।